हेलो दोस्तों, आज हम Compound Proportion वाले क्वेश्चन को बताएंगे। क्वेश्चन दिया है 120 मजदूर किसी कार्य को 15 दिन में समाप्त कर सकते हैं, इसी कार्य को 10 दिन में समाप्त करने हेतु कितने मजदूर लगाने होंगे। 120 मजदूर 15 दिन कार्य कर रहे हैं, 120 मजदूर 15 दिन कार्य कर रहे हैं, क्लियर है। तो दस म-, 10 दिन में काम करने हेतु कितने मजदूर लगाने होंगे, तो इसे हम यक्स मान लेते हैं, क्लियर है। एक जीरो से एक जीरो को हम कैंसिल आउट कर देंगे, फिर x बराबर 15 का मल्टीप्लाई 12 में कर देंगे, 15 दूना के 30 को जीरो हासिल लगा तीन, पंद्रह एक कम पंद्रह तीन अट्ठारह, x बराबर 180 मजदूर, कितना 180 मजदूर, क्लियर है। अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वैसे ही क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन दिया है 56 व्यक्ति किसी कार्य को 24 दिन में समाप्त कर सकते हैं, 42 व्यक्ति उसी कार्य को कितना दिन में, कितना दिन में समाप्त कर सकेंगे। क्वेश्चन में कह रहा है कि 56 व्यक्ति, कितना व्यक्ति है, 56 व्यक्ति किसी कार्य को कितना दिन में कर रहा है, 24 दिन में, 24 दिन में कर रहा है। तो बयालीस व्यक्ति, 42 व्यक्ति कितना दिन में करेंगे, उसे हम यक्स दिन मान लेते हैं। कितना दिन में करेंगे, यक्स दिन में। इतना क्लियर है। अब इसे हम काटते हैं, छः चौक को चौबीस, छः सत्ते बयालीस, फिर सात से हम छप्पन को काटते हैं, सात एक कम सात, सात अट्ठे छप्पन, क्लियर है। आठ का गुणा चार में करते हैं, आठ चौक को बत्तीस, आठ चौक को बत्तीस, यानी एक्स बराबर बत्तीस दिन। कितना आया, 32 दिन। क्लियर है आप लोगों को। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए कुछ क्वेश्चन को हम बेसिक नियम से भी करते हैं। क्वेश्चन दिया है एक कैंटीन में एक सप्ताह के लिए 238 किलोग्राम चावल की आवश्यकता है, तो 49 दिन के लिए कितना चावल चाहिए। एक सप्ताह मतलब कितना दिन होता है, 7 दिन होता है। 7 दिन, 7 दिन में भोजन की कितनी आवश्यकता हो रही है, दो सौ अड़तीस, दो सौ अड़तीस किलोग्राम की। तो एक दिन के लिए कितना भोजन होगा, एक दिन के लिए, एक दिन के लिए 238 बटे के 7 किलोग्राम भोजन की आवश्यकता होगी। तो हम इसे 7 से डिवाइड कर देते हैं, सात एक कम सात, सात त्रिके इक्कीस, दो बच गया, अट्ठाईस हो गया, सात चौको अट्ठाईस, यानी एक दिन के लिए हमें चौंतीस किलोग्राम भोजन की आवश्यकता होगी। तो क्वेश्चन में कह रहा है उनचास दिन के लिए कितनी भोजन की आवश्यकता पड़ेगी। एक दिन के लिए चौंतीस किलोग्राम, तो उनचास दिन के लिए तो उनचास इंटू चौंतीस का मल्टीप्लाई कर देंगे। इन दोनों का मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करने पे सोलह सौ छाछठ के जी हमारा आया है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? सी वाला।